एक्सेलिंसीज, विश्व के सबसे बड़े लोक्तंत्र भारत की और से और एक्सोचालिस करोड भारतवास्यों की और से आप सभी को नमस्कार जून में अभी-अभी मानवितिहास के सबसे बड़े चुनावों में भारत के लोगों ने मुझे लगातार तीजरी बार सेवा का उसर दिया है और आज मैं इसी वन सिट अफ हुमेनिटी की आवाज आप तक पहुंचाने यहां आया हूँ फ्रेंड्स जब हम ग्लोबल फ्यूचर की बात कर रहे हैं तो यूमन सेंट्रिक एप्रोच सर्वप्रथम होनी चाहिए सस्टेनेबल डेवलप्मेंट को प्राथिक्ता देते हुए हमें मानव कल्यान, फूड, हेल्च सिक्यूरिटी यह भी सुनिश्यत करनी होगी भारत में 250 मिलियन लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने यह दिखाया है कि सस्टेनेबल डेवलप्मेंट कैन बी सक्सेश्फफुल सक्सेश का हमारा यह अनुभव हम ग्लोबल साउथ के साथ साजा करने के लिए तयार है Friends, success of humanity lies in our collective strength not in the battlefield और बैश्विक शांती एवं विकास के लिए ग्लोबल संस्थाओं में reforms आवशक है Reform is the key to relevance African Union को नई दिल्ली समीट में G20 की स्थाई सदस्यता इसी दिशा में एक महत्वपों कदम था वैश्विक शांती और सुरक्षा के लिए एक तरफ आतंकवाज जैसा बड़ा खत्रा है तो दूसरी तरफ Cyber, Maritime, Space जैसे अनेक संगर्ष के डाए नए-नए मैदान भी बन रहे है इन सभी विशहों पर मैं जोर देकर कहूंगा कि ग्लोबल एक्षन मस्ट मैच ग्लोबल एम्बिशन फ्रेंट्स टेकनोलोजी के सेफ और रिस्पोंसिबल यूज के लिए बैलेंस रेगुलेशन की आवशकता है हमें ऐसी ग्लोबल डिजिटल गवरनेंस चाहिए जिसमें राष्ट्रिय संप्रभूता और अखंडता अक्षून रहे डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्ट्रक्टर शुड़ बी ब्रीश नॉट अ बैरियर ग्लोबल गुड के लिए भारत अपना डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्ट्रक्टर पूरे विश्व से साजा करने के लिए तयार है फ्रेंड्स भारत के लिए वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर एक कमिट्मेंट है यही कमिट्मेंट हमारे वन अर्थ वन हेल्थ और वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रीड जैसे इनिसेटिव में भी दिखाई देता है पूरी मानवता के हितों की रक्षा और वैश्विक सम्रुद्धि के लिए भारत मनसा वाचा कर्मना से काम करता रहेगा बहुत बहुत धन्यवाद